कुरुक शेत्र युद्ध का सतरवान दिन कौरव और पांडव पक्ष की सेनाओं के बीच फीशन युद्ध चल रहा था। दोनों ही पक्ष के बड़े बड़े युद्धा एक तूसरे के साथ फीशन युद्ध कर रहे थे। और अचानक ही करण ने वहाँ परशुर रामजी इसे प्राप भार्गवास्त का आहवान कर दिया। उस अस्तर के प्रकट होते ही समस्त पांडव सेना में भगदर मच गई। यहां तक कि अर्जुन भी युद्ध भूमी से चले गए। क्या अर्जुन भी बहभीत हो गए थे भार्गवास्तर से? क्या करण के उस अस्तर से ड़कर ही भागे थे अर्जुन? आखिर कितना शक्तिशाली अस्तर था वो? क्या परिणाम निकला था जब उस अस्तर ने विध्वन्स करना आरम कर दिया था? आये विस्तार से जानते हैं। महा भारत के कर्ण पर्व अध्याय 64 के अनुसार तुर्योधर ने अपनी सेना का पतन होते देख अश्वत थामा को अर्जुन से युद करने के लिए भेजा। परंतु भ्यंकर टकर देने के बाद भी अश्वत थामा अर्जुन के समक्ष टिक नहीं पाए और पराजित हो गये। यह देख कौरव सेना में भ्यंकर को लाहल मच गया। वांडव विजे पा प्रुकार करता ही रह गया। परंतु कौरवों की मार खाती हुई सेना किसी भी तरह ठहर ना सकी। उस समय दुर्योधन ने करण से कहा करण देखो पांचालों ने मेरी इस विशाल सेना को अत्यंत पीड़ित कर दिया है। वीर तुमारे रहते हुए फै के कारण मेरी सेना भाग रही है। ये जानकर इस समय जो करतव्य प्राप्त हो उसे करो। पांडवों द्वारा खदेडे जाने वाले सहस्त्रों कौरव सैनिक समरांगण में तुमें ही पुकार रही है। करण ने दुर्योधन की ये बात सुनकर शल्य से कहा आज तुम मेरी दोनों भुजाओ और अस्त्रों का बल देखो। मैं रण भूमी में पांडवों सहित समस्त पांचालों का वद किये देता हूं। आप इन घोड़ों को आगे बढ़ाईए। ऐसा कहकर करण ने अपने विजह नामत धनुष को लेकर उस पर प्रत्यंचा चड़ाई। इसके बाद करण ने भा भार्गवास्त्र का प्रयोग किया। फिर तो उस महा समर में सैस्त्रों, लाखों, तीके बान उस अस्त्र से प्रकट होने लगे। उन प्रज्वलित एवं भ्यंकर बानों द्वारा पांडव सेना आच्छादित सी हो गई। प्रबल भार्गवास्त्र से समरांगन में अरण बार, अरजुन और श्रीकृष्ण को पुकारते थे। करन के बानों द्वारा मारे जाते हुए उन सैनिकों का आर्थ नाद सुनकर कथा वहां महाँ भैंकर भारगवास्त्र का प्रयोग हुआ देखकर अरजुन ने भगवान श्रीकृष्ण से कहा- ये भारगवास्त का प्राक्रम देखिए समरांगन में किसी भी तरह इस अस्त्र को नश्ट नहीं किया जा सकता शिरी क्रिश्ण कुरोध में भरा हुआ सूथ पुत्र महा समर में कैसा दारुन करम कर रहा है पैनिरंतर खोड़ों को हाकता हुआ बारंबार मेरी ही और दिख रहा है समर भूमी में करण के सामने से पलायन करना मैं उचित नहीं समझता मनुश्य जीवित रहे तो वे युद में विजय और पराजय दोनों पाता है मरे हुए मनुश्य का तो नाशी हो जाता है फिर उसके विजय कहां से हो सकती है अर्जुन के ऐसा कहने पर शिरी कृष्ण ने अर्जुन से क कहा पार्त करण ने राजा युदिश्टर को अत्यांत क्षत विक्षित कर दिया है उनसे मिलकर उन्हें धीरज बदाकर फिर तुम करण कवद करना अर्जुन ने बड़े वेग से फीम से इनके पास जाकर उनसे राजा का समाचार पूछते हुए कहा है इस समय हमारे महराज कहा है इम से ने कहा धरम पुत्र राजा युदिश्टर यहां से हट गये हैं करण के बाणों से उनके सारे अंग संतप्त हो रहे हैं संभव है वे किसी प्रकार जी रहे हैं अतियाप शीगर ही उनका समाचार जानने के लिए जाईए मैं यहां शत्रों को रोके रहूँगा तब शीरी कृष्ण रत को शीगर से शीगर वहां ले गए जहां राजा युदिश्टर विश्राम कर रहे थे वहां युदिश्टर से मिलकर अर्जुन ने उन्हें करण का वद करने का विश्वास दिलाया जब शीरी कृष्ण और अर्जुन वापस युद्ध भूमी में लोट रहे थे तो शिरी कृष्ण अर्जुन से बोले खरच्ष्रेष्ट देखो वे पांचाल योद्धा दोड़ रहे हैं इस्चे ही करण और दूसरे दूसरे योद्धा उन्हें दोड़ा रहे हैं अर्जुन तुम उनका उध्धार करो करण ने भिगु नंदन परशो राम जिसे जो महा घोर अस्त्र प्राप्त किया है उसी का रूप इस समय प्रकट हो रहा है वे अत्यंत भ्यंकर एवं घोर भारगवास्त्र पांड़ों की विशाल सेना को अच्छादित करके अपने तेज से प्रजोलित हो संपूर्ण सैनिकों को संतप्त कर रहा है समरांगण मे इसकी चोट खाकर ये पांचाल सैनिक संपूर्ण दिशाओं में भाग रहे हैं तीम सेन सब और से स्रिंजों द्वारा घिरकर करन के साथ यूद करते हुए उसके पैने बानों से पीड़त हो रहे हैं यूदिश्टिर की सेना में तुमारे सिवा दूसरे किसी यूधा को मैं आईसा नहीं देखता जो राधा-पुत्र करन का सामना कर सके। आज तुम अपने प्रतिग्या के अनुसार दीके बानों से करन का वद करके उजbn कीड़ती प्राप्त करऊ। अट्य महारती करन को मार कर ये महार कारे संपन करने के पश्चाद तुम क्रित सत्य सफल मनुरत विम्सुखी हो जाओ और उसी दिन अर्जुन के हाथों करण मारे भी गये थे अंत में निशकर्ष निकाला जाए कि अर्जुन फार्गवास्त्र से डर गये थे तो ये सरासर गलत होगा अर्जुन ने भी उस अस्त्र की प्रशंसा करते हुए श्रीकृष्ण से कहा था कि इस कोई तोड नहीं जान पड़ता अर्जुन वहीं रुक कर करण का सामना करने को तत पर थे पर श्रीकृष्ण के कहने पर वे युद्रिश्टिर को दिखने के लिए निकल पड़े वैसे भी जब वे अस्त्र अपना प्रचंड रूप दिखा रहा था तब भीम युद्भूम सिर्फ आम सैनिक ही उसकी चपेट में आकर मारे गए थे इससे अधिक कुछ नहीं जब युद्धिश्टिर से मिलकर अर्जुन वापिस लोटे थे तब भी भार्गवास्तर सक्रिये ही था उस समय भी उसका प्रभाव केवल पांचाल सेना पर ही पड़ा था वे अस्त्र मु पर सीधा भार्गवास्तर चलाने पर अर्जुन निश्टि अपने किसी दिव्यास्तर से उसे काटते तो इससे अच्छा है कि जितनी अधिक मात्रा में पांडव सेना को नश्ट कर दिया जाए उतना ही अच्छा और ये भी नहीं था कि करण ने एक ही बार भार्गवास्तर का प्रियोग किया था दूसरी बार करण ने भार्गवास्तर तब चलाया था जब अर्जुन द्वारा चलाया गया इंद्रास्तर करण के प्रान हरने ही वाला था इस बार करण ने अपने इस अस्टर का प्रियोग अपनी सुरक्षा के लिए किया था अर्जुन के इंद्रा प्रभवास्टर को निश्क्रिय करने के उपराथ भार्गौास्तर का प्रभाव थो समाप्त हो चुका था चूंकि भार्गौास्तर एंद्रास्तर से अधिक शक्ति चाली था इसलिए इनके टकराने से पांड़ सेना का कुछ विनाश अवश्य हुआ परंतु भार्गौास्तर का प्रभाव शीग्र ही समाप्त हो गया था अते उसे प्रभाव ही इन करने के लिए अन्य अस्त्र चलाने की आवश्यक्ता नहीं पड़ी इसके बाद अर्जुन ने प्रमास्त्र के समान एक अन्य दिव्यास्त्र का प्रयोग किया और करण की आँखों के सामने ही उस अस्त्र आज के वीडियो में बस इतना ही आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा कृपया इसे लाइक और शेयर रवश्य करें किसी भी प्रकार की तूटी के लिए आप सब से ख्षमा याचना करते हुए आप से निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारर करें और बोलें वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जाए